गंगल का सबसे बड़ा जानवर कभी भी शेर होता इच नहीं है सबसे बड़ा जानवर कौन होता है लंबाई में जिराफ राइट बड़े में शायद हाती सबसे फुर्तिला कौन होता है चीता सबसे क्लेवर कौन होता है लेकिन साला इन में से कोई राजा नहीं होता ना तो ये qualities चाहिए ही नहीं रूल करने के लिए राजा कोन होता है उसमें ऐसी कोई नियMore क्वालिटी निये, ना उचा है, ना भारी है, ना फूर्तीला है, ना क्लेवर है उसमें एक आदत है जो किसी में नहीं है उसमें एक अदा है जो किसी में नहीं है, उसमें क्वालिटी है जो किसी में नहीं है, इसका साले का बिलीव सिस्टम बड़ा गजब है, इससे किसी ने पूछा कि तू राजा क्यों है, तेरे में तो कैसी कोई क्वालिटी नहीं, क्या बोलता है, बोला मुझे लगता है मैं रा अब हाथी ने अब हाथी ताकतवर है कि शेर, कॉमन सेंस देखो, हाथी ताकतवर है, अगर वो पैर डाल दे तो मुझे लगता है, शेर कभी खड़ा हो सकता है, वो सूंड में लपेट के फेक दे, तो शेर खम से 100 फुट दूर जाये, लिकिन हाथी को ऐसा लगता ही चाहिए, जब दोनों आमने सामने देखते हैं, तो हाथी के दिमाग में शेर को देखते ही आता है, इटर, ये खाएगा, उसके थौट प्रोसस में कहा रहता है, अब शेर ने जैसे हाथी को देखा, उसके थौट में भी आता है, लंच, मैं इसको खा सकता हूँ, तो जो जैसा सोचता है वैसा ही हाथी डिफेंसिव मोड में जाता है और चीड लेकन हाथी क्या शेर से ताकतर नहीं है तो जवाब आ생 है लेकन वैसा फिल गर आए डिजी न जैटल्मेंड आफ फ्यल करना शुरू कर आपको, ना ताकत चाहिए, ना एजुकेशन चाहिए, ना गोरा होना चाहिए, ना अंग्रेजी चाहिए, ना बड़े परिवार का आदमी चाहिए, बस तुम्हारा एट्रीटूड जलगना है चाहिए, कि I'm a winner, that's it, मैं आपको बता दू, अभी अनाउस्मेंट हो जाए, कि इस बाहर लीला में सौ हाथी घुम रहे हैं, तुमको टट्टू फरक नहीं पड़ेगा, अभी अनाउस्मेंट हो जाए, एक शेर आ गया है, तुम्हारे दरवाजे बंद, सौला बंद कर, सौ हाथी से कुछ नहीं फरक पड़ेगा तुम्हें, और ठीक है, क्योंकि फॉट्ट प्रोसेस वैसा हो गया उसको लेकर, तो don't be elephant, be a lion, ladies and gentlemen, जिसको देखने के बाद, सुनने के बाद, लोगों के हुश्फाक्ता हो जाए, यार,